मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये बेल बटन को दबाना ना भूलें, इससे मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं Chicken Afghani. Chicken Afghani बनाने में बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो मैंने ये 700 ग्राम्स चिकन लिया है, थोड़े बड़े-बड़े पीस लिए हैं मैंने। तो सबसे पहले हम आ, कुछ मसालों को ग्राइंड कर लेते हैं। मैंने जार लिया है, ये दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है मैंने, रफली चॉप किया है। थोड़ा सा हरा धनिया लिया है और पांच हरी मिर्चें ली हैं। इनको हम जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। अगर आपकी हरी मिर्ची तीखी है तो आप हिसाब से डालिएगा। इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी और इसको ग्राइंड कर लूँगी। तो ये मसालों को हमने ग्राइंड कर लिया है, इसको हम चिकन में डाल देंगे। टू टीस्पून मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, इसको भी डाल देंगे। मसालों में मैंने वन टीस्पून सॉल्ट लिया है, वन टीस्पून कसूरी मेथी को मैंने थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करके हाथों से क्रश कर लिया है। One teaspoon chaat masala, one teaspoon white pepper powder, half teaspoon black pepper powder लिया है और वन टीस्पून मैंने गरम मसाला लिया है। बस इसमें इतने ही मसाले जाएंगे। ये मैंने दस काजू, पाँच बादाम और वन टीस्पून खसखस को भिगोकर उसका मैंने पेस्ट बना लिया है। बादाम के छिलकों को मैंने नहीं उतारा है, छिलकों के साथ ही पेस्ट बनाया है। अगर आप छिलकों को उतारना चाहें तो उतार सकते हैं। Chicken Afghani में ड्राई फ्रूट्स का यूज़ किया जाता है। अगर आप ड्राई फ्रूट डालना चाहें तो डालें, वरना स्किप कर दें, बट उससे इसका फ्लेवर ज़्यादा बढ़ जाता है। ये एक कप मैंने मिल्क लिया है और ये एक कप मैंने फ्रेश क्रीम ली है। मैंने सबका मेजरमेंट सेम लिया है, एक ही कप से। आप जो भी ले रहे हैं, कप, प्याली या फिर कटोरी, सेम उसी कटोरी का मेजरमेंट रखिए। और ये मैंने दही लिया है एक कप। मेजरमेंट दही का, क्रीम का और काजू बादाम के पेस्ट का अगर आप एक जैसा रखोगे तो आपकी Chicken Afghani बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो वो बोल थोड़ा छोटा पड़ रहा था साइज़ में, तो मैंने बड़े बोल में इसको ट्रांसफ़र कर लिया है और मसालों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से।
तो मसालों को मैंने मिक्स कर लिया है अच्छी तरह से। इसको आप चाहे तो दो घंटे, एक घंटे या फिर आधे घंटे के लिए भी मैरिनेट होने के लिए रख सकते हैं। मैं आधे घंटे के लिए रख रही हूँ और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप हैंड टू हैंड भी इसको बना सकते हैं। तो मैंने पैन में ऑयल डाला है, ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। इस तरीके से हम एक एक पीस को उठा लेंगे और पैन में डालकर इसको हमें फ्राई कर लेना है सारी चिकन को। तो इस तरीके से सारी चिकन को आप डालकर उसको फ्राई कर लीजिए। फ्लेम को फुल ही रखिए और फुल फ्लेम पर इसको गोल्डन ब्राउन कलर आने तक आपको फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए कलर हमारा बहुत ही अच्छा आ चुका है। चार मिनट के लिए हमने इसको फ्राई किया था। इसी तरीके का हमें गोल्डन ब्राउन कलर चाहिए इसके ऊपर। सारे पीसेस को पलटी कर लेंगे और दूसरी साइड पर भी हम इसी तरीके का कलर आने तक इसको फ्राई कर लेंगे। तो जब तक चिकन हमारा दूसरी साइड से फ्राई हो रहा है तब तक हम ग्रेवी को फ्राई कर लेते हैं। तो मैंने पैन में तीन बड़े चम्मच ऑयल डाला है, उसमें तीन हरी इलायची डाली है और पाँच लौंग डालेंगे। अब जो हमारा ये मैरिनेट किया हुआ मसाला है ये हम पूरा इसमें डाल देंगे। मसाला डालते वक्त आपको एक बात को ध्यान रखना है, फ्लेम लो रखनी है, हाई फ्लेम नहीं रखना है, क्योंकि हमारे मसाले में पानी है, लिक्विड ही है हमारा मसाला, वो उड़ सकता है हाथों पर, इसलिए लो फ्लेम पर इसको डालिए आप। इसको मिक्स कर लीजिए आपस में अच्छी तरह से और इसको कवर करके लो फ्लेम पर पाँच छः मिनट के लिए हम इसको पकने देंगे। तो छः मिनट हो चुके हैं। ये देखिए मसाला हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। इसमें मैं एक ग्लास पानी डाल रही हूँ। इसकी ग्रेवी थोड़ी थिक ही होती है, ज़्यादा थिक भी नहीं होती है, मीडियम होती है, तो उसी हिसाब से आपको रखना है। और जो हमने चिकन को फ्राई किया था वो सारे पीसेस हम इसके अंदर डाल देंगे। और जो हमारा ऑयल और मसाला पैन में रह गया है उसको भी हम इसमें डाल देंगे। अच्छा फ्लेवर आ जाएगा, वेस्ट नहीं करना है आपको।
इसको मिक्स कर लीजिए और इसको कवर करके 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो 10 मिनट हो चुके हैं। मैंने कोयले को साइड में गर्म होने के लिए रख दिया है गैस पर। इसमें मैं वन टीस्पून सौंफ का पाउडर डाल रही हूँ। मैंने लास्ट में डाला है, आप चाहे तो स्टार्ट में भी डाल सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है हमारे Chicken Afghani में। तो सौंफ का पाउडर डालने के बाद इसको मिक्स कर लीजिए। अब इसको हम कोयले से स्मोक देंगे, जिसके लिए मैंने फॉइल पेपर रख दिया है। आप कोई भी कटोरी का यूज़ कर लीजिए। कोयला हमारा गर्म हो चुका है, इसको रख देंगे इसके अंदर। इसमें मैंने दो लौंग डाला है और तीन, दो हरी इलायची ली है, उसको मैंने तोड़ लिया है और डाल दिया है उसमें। अगर आपके पास पाउडर है तो आप पाउडर भी डाल सकते हैं इलायची का। और इसमें थोड़ा सा ऑयल डालकर इसको कवर कर देंगे पाँच मिनट के लिए। और लो फ्लेम पर गैस हमारा ऑन है, लो फ्लेम पर इसको पाँच मिनट और पका लेंगे। तो ये देखिए टोटल हमें हमने पंद्रह मिनट पकाया है। हमारा Chicken Afghani बनकर रेडी है। इसको डिश आउट कर लेते हैं हम। तो ये देखिए डिश आउट कर लिया है हमने। हमारा Chicken Afghani बनकर बिल्कुल रेडी है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही लजीज होता है और आपने देखा ही है इसको बनाना कितना इजी है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे तरीके से। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर ज़रूर करें।